अब इस चैनल पर हमने उपाईों की बात की जोतिश की बात की तंत्र की बात की मंत्र की बात की पूजा पाठ साधना सिध्धी देवी देवताओं की रहस्य बहुत सारी बाते हमने इस चैनल पर करी एक चीज को जो है शायद मैं ही चूक गया या कुछ भी मानिये इश्वर इच्छा मानिये यंत्र क्या होते हैं यंत्र के बारे में जो है काफी कम अथेंटिक जानकारी इंटरनेट पर पहले मैंने चेक किया कि कितना कुछ जो है इंटरनेट में मौजूद है ऑथेंटिक रूप से जो वेग्यानिक परिभाशा है यंत्रों की वह मुझे बहुत कम लिए तो मैंने सोचा कि यंत्रों पर एक वीडियो बनाना चाहिए कि आखिर ये इसका क्या विज्ञान है क्या आखिर ये कैसे प्रभाव डालते हैं हमारे जीवन के उपर तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे यंत्रों की यंत्रों के विज्ञान की आखिर ये इसके पीछे का रहसी क्या है और इक इस प्रकार से जो है काम करते हैं देखें यंत्र का शाप्दिक अर्थ जो है वो द्यां यंद्ञाना यंद्या यंद्ञें जह से बना खिस फ Так by कि यंद्यों यानी अपने उपर यंद्ञान नियंत्रन शब्द में भी यंत्रे किसी चीज़ को किसी वस्तु शेयर का कांडूंता रखना ऊंच्ठियों को व्यंत्रें चलिए इसको में थोड़ाए साविस्त कान में इसको लगा कि आप सुन सकते हैं, समझ सकते हैं कि मैं क्या बोल रहा हूँ इंत्र एक ऐसी वस्तु है, इंगलिश में कहा जये तो मशीन एक ऐसी चीज़ होती है, जो अपनी अपनी काम करने की शमटा को, अपनी उर्जा को, समाहित करके अपने अंदर रखती है ठीक है अब इसका मतलब आप समझेंगे कि यह सी तो वह सारी चीज़ है बिल्कुल ठीक बात है हमारा शरीर ये भी एक यंत्र है ठीक है क्योंकि उस उस पटिकुलर यंत्र की उर्जा जो है उसके अंदर समाहित होती है वह सारी उर्जा को छोटी सी जगे पर समेट कर रखना ऐसा समझो सिदा सिदा अब यंत्र मशीने क्या करती है हमारे जीवन में यह हमारे जीवन को आसान बनाने का काम करती है तो हर वो चीज़ जो आपके जीवन में सहायता प्रदान करें किसी काम को करने में सरलता प्रदान करें वो यंत्र है ठीक है अब यंत्र मनें कुछे भी है सहान नहीं कि कोई बड़ी-बड़ी मशिनरी को ही यंत्र कहा जाएगा यंत्र जैसे pencil pen है ठीक है उससे पहले लोग खड़िया से लिखते थे पत्थर से लिखते थे खोद-खोद के लिखते थे उसके बाद pencil pen यह सब जिसे आई काम आसान हो गया रंचोर दास ठाचर ने जो वह परिबाशा दी न मशीन वह जो काम आसान कर दे आपका वह यंत्र है कि शायद हमारे रिष्य मुनियों को पता होगा कि आने वाले कल्यूग में समय में मनुष्य इतनी साधना इतनी इतनी जो है इतनी तपस्या नहीं कर पाएगा तो उसके लिए यंत्रों का विधान बताया गया यंत्र का मतलब यह नहीं होता है कुछ आड़ी कीडी लकीरे खींच दी यह सारा में बताऊंगा इस वीडियो में बने रही है आपके आप सोचने पर विवश हो जाएंगे कि यंत्र कितने शक्तिशाली होता है हमारे गुरू रिशी मारे महामुनी जो लोग है वो कितने कित चेर्ट केके तंत्र में वहे हमारा काम आसान करने के लिए इस प्रकार का इस ट्रक्चर है जो सीधा centre करता है हमारे शक्तियों के साथ इस पंकह Pak और gern पहले हम किसी किसी गत्ते से एसे हवा करने वाली हाथ से बनाने वाला पंखी होती थी उससे हवा करते थे हवा नहीं आती थी तो ठीक है घर में होती थी तो उसके बाद पंखे का विश्कार हुआ प्रफबा कूलर हो गया है हमारा काम आसान हो जया है यह सब यंत्र है इसी द्रिष्टी से हमारे तंत्र मार्ग में भी यंत्रों का निर्मान हुआ अब यंत्र में ऐसा नहीं समझने आए कि तुस्रीफ कुछ रेखा है और उसमें नंबर्स लिखे या अक्षा लिखे एक्चूली वह एक एक रेखा एक मंतर एक एक उसके अंदर जो पीज है यह उसके अंदर लिखा गया न उसके इनला इंदर अब यंतर जु है एक वाठ वर समझे यंतर कभी अकेला काम नहीं करता ठीक है और कोई यंतर इसा नहीं कि आप किसे ने यूट्यूब पर बताया और ऐसा बना लिया और इसो गले में टांग लिया कभी भी ऐसा इपसर करी नहीं सकता जिनोंने ऐसे यंत्र पहने है वो खुद समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ ऐसे यंत्र कभी भी आपके जिवने प्रभावनी डालता है यंत्र के साथ मंत्र और तंत्र ये दोनों प्रक्रियाएं अवश्यक हैं थोड़ से तंथर क्योंकि तंथर के अंदर भी मन्तर होना बहुत अवश्यक रहना अंदर inte breaking अभी उतंदर ने लोहते हैं लेकिन यृंटर को अगर उंपयोग में लाना है आपको तो में मंत्रात्मक साधिनार पूरी पद्दती जिसको तंथर कहा जाता है उसका होना बहुत कि तब जाके कोई यंत्र कोई particular यंत्र आपको आपके जीवन में प्रभाव डालेगा उस निश्चित संख्या में उसके मंत्रों का जाप करना उस विदी का आचरन करना उस नियम को पालन करके उस यंत्र को बनाया जाए उस particular श्याही से देखिए इसमें भी कई सारी चीज़े जैसे अब लोग मुझे बोलते हैं कि सवाप्भोजपत्र पर जो है यंत्र हमें तका सब्सक्ता से कज़िए आधे लागा किये जारे के उन से देवता कि पूजा पर्टिकुलर पूजा पंचांग पूजा शडव शोडशुप चार पंचोब चार पूजा पूज में की गई है यह महतुपण है कागज महतुपण नहीं इतना क्यों उच जमाने में जब यंत्रों का अविश्कार हुआ तब कागज का विश्कार हुए नी था कागज थे नी है ना तो भोजपत्र पे रिशी मुनियों ने जो है और शाही भी नहीं थी ऐसा एंक तो थी नहीं तो उन्होंने चंदन को घिसके, किसी लकडी को घिसके और ऐसा यंतर बनाना आरंब किया एक्चुल जो शक्ती है वो उस यंतर के structure में है second number पे अगर मैं कहूँ तो उसकी स्याही में है ठीक है तीसरे number पे कहूँ तो वहां मैं बोजय पत्र को ही दूँगा है लाकिन ना मिले तो आप कागयस पे भी बना सकते हैं कोशिश करें कि स्याही जो है वो रखते चंदन और अश्टे गंद और इस प्रकार से स्याही कैसर वगरा यह सब जैसमें जिसका विधान हो वो स्याही आप ले सकते हैं फिर इसमें एक चीज और मैं यह कहूंगा कि यंत्र एक्चुली वो स्ट्रक्चर है जो आपके अंदर की परिमित क्षमताओं को परिमित संभावनाओं को जो है यह उपर उठाता है यह उजागर कर देता है इतनी उर्जा आपके अंदर इससे पैदा हो सकती है कि जिससे आप अपने जीव जैसे आपने 5,432 को गोणा करना है 17,835 से अभी आपको इसके लिए एक्चुली कैल्कुलेटर लेना पड़ेगा है कोई विशेज कोई महान अपवाद दुनिया में हर फिल्ड में होते हैं उनको छोड़ दो लेकिन आम बनुशी क्या करेगा कैल्कुलेटर निकालेगा क्यालकुलेटर क्या है यंत्र है उसने इतनी बड़ी गड़ित को आपने 4 पार 5 पार क्लिक किया और यह आंसर आपके सामने आगया वो यंत्र ने किया वो यंत्र का काम था जो आप आपकी अपनिमिक समता है कैसे चाहते तो आप भी कर सकते थे ना नोट्बुक लेते पिन लेके बैठते तो उसको पांच मिनिट साथ मिनिट में उसको कर लेते कि देखो यह आंसर आगे लेकिन आपको उसमें समय लगा आपके जीवन को आसान करने का काम यंत्र करते हैं अब वो चाहिए अध्यात्मिक शत्र में हो तंत्र साधना के अंदर हो यह आपके जीवन में हो यहीं अंदर का मोटा मोटी यही आर्थ होता है ठीक है हमारे तंत्र शांस्त्रों में कई सारे यसे ग्रंत हैं जिनमें यंत्रों का कि मतलब विस्तार से वढडनन है नहरा दशांत्र चइनिकाlläिटी पर बात की गई है यंत्र कौन सा यंत्र काम में लिया जा रहा है, उसमें कौन सी स्याही काम में होनी चाहिए, उसमें कौन सा दिन होना चाहिए, कौन सा नक्षत्र होना चाहिए, कौन सा समय होना चाहिए, कौन सा मंत्र होना चाहिए, कौन सी पद्धती होनी चाहिए, इस सारी चीजें मिला कर जो यंत्र बनाय होते वे देखेंगे जैसे आप मनुष्य पेन रखता है ना मैं ऐसे अगर सिंपल मैं बात करता हूं तो लोगों को आवास कम लगती है कि गुरुजी आपकी वीडियो में आवास बड़ी कम आती है तो मैंने यह माइक वाइक की ववस्ता करी है यह यंत्र है ना इससे मेरा काम पर पगपग पर आपको यंत्र देखने को मिलेंगे आपके शरीर आपका जो दिख रहे हैं उनकी बात नहीं कर रहा हूं मैं आपका शरीर एक प्रकार का यंत्र है अब मैंने कहा है यंत्र बीना किसी तंत्र के काम ही नहीं करता बीना किसी मंत्र के काम ही नहीं करता मंत्र व वो मन की शक्ति मंत्र, फिर Tantra जो हए हमारा system, यंत्र के नदर शरीर Tantra के नदर वह सारे system है, शोसना Tantra, Tantra का Tantra, सर जन Tantra, ये हमारे सब system है ना, ये सब Tantra, तो यंत्र कब काम करेगा, जब उसके अंदर मंत्र और Tantra की शक्ति को मिलाया जाए, शिर्फ यसा कागाश पे लिखे जो यूट्यूब पे बताया जा रहा इंटरनेट पे कि ऐसा लिख लो और इसा गले में डाल लो वो कभी असर कर रही नहीं सकता जब तक उसके अंदर तंत्र की उस प्रोसेस की और उस पर्टिकुलर मंत्र की शक्ति को समाहित न किया जाए अब एक्चुली होता क् कि इंटरनेट के जिदने भी यंत्र बताये जाते हैं वो सब सच्चे हैं वैसे यंत्र होते हैं लेकिन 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 ऐसे बहुत ही कम ग्रंथ हैं इंटरनेट पर जानकारी है नहीं ऐसे बहुत ही कम ग्रंथ हैं जिनके अंदर एक ही ग्रंथ में पूरे एक ही यंत्र का पूर्ण उसका प्रोसेस दिया गया हो एसी किता में बहुत कम है ठीक है सिर्फ ऐसा लकीरे खींच के और बना दिया और बता दिया कि यह पहन लो तो वो काम नहीं करेगा कर ही नहीं सकता आप बेकार अपना पैसा कर्च मत की लिए तो देखें हमारे तंतर शास्तर जो उस वक्त लिखे गए और जो रचे गए उनकी सबसे बड़ी वशेष्टा मैं आपको आज बताता हूं शायद 400 वीडियो साड़े 400 वीडियो हो गए लेकिन मैंने ये बाद शायद कई भी कही नहीं होगी आज कहता हूं कोई भी तंतर का प्रोसेस किसी एक बुक में कम्प्लीटली आपको नहीं मिलेगा जो अथेंटिक बुक्स हैं अथेंटिक जो बुक्स होती हैं चाहे चोखंबा प्रकाशनगी हो गीता प्रिस्की हो और कोई प्रकाशन हो खेम राज ठीक है कोई भी प्रकाशन हो उसमें किसी एक बुक में उस complete तंत्रमार्ग का प्रोसेस जो है विद्धिवत नहीं दिया गया है थोड़ा सा उस किताब मे त्थोड़ा सा शार्दातिलक में ।थोड़ा सा मंत्रमहद दी में ।थोड़ा सा तंत्राणा में ।थोड़ा सा कुलाणा में अलग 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 चीज़े employedhya in उसमें अलग अलग जगे से लेनी पड़ती है उसको प्रोसेस करके जो एक साथ उसको पुरस्टरण की विद्धी करी जाती है ये बात मैं पूरी जिम्हेदारे के साथ कर रहा हूं हाँ आज का लिए से कुछ ओथर्स हैं जो एक ही बुक में उन सारी चीजों को देने का प्रय करना है कि आम आत्मी के बसका ही नहीं है और इतना कर ले इतना अवश्य करना चाहिए कि कम से कम सुबे मनुष्य को देना ही चाहिए अगर आपकी इसमें उच्छी है तो चली बात बटक जाएगे बात यंत्रों की चल रही थी तो यंत्रों का जो है मैंने सिधा जीदा यह को बता दिए आप यंतर में क्या क्या अवस्चकता होते हैं किस-kis प्रकार से बनते हैं ये चीजे में आपको अगले वीडियो में य्य वीडियो काफी लंबा हो चुका एक hij ही संपन्द करेंगे रही अगला वीडियो बहुत important honे आवाला है यंत्र के सम्मंद में यह मैंने इसका प्रारंबिक परिचे दिया आगले वीडियो में किस प्रकार से यंत्रों को बनाने की विध्या और हम इस पर सोड़ी टेक्निकलिटीज पर बात करेंगे चलिए इसे के साथ आप सब के मंगल की कामना करता हुआ मैं पंडित अगले शोद